नवस्कार मित्रों मैं हूँ साइस गुरू जुरावर सिंग आज मैं आपके लिए एक भेतरिन टोपिक लेके आया हूँ प्रकास अर्थात लाइट इस टोपिक से कई वार पृत्यों की परिक्षाओं में प्रस्ण पूछे जाते हैं और इस टोपिकों पढ़ने के बाद में म सेट्रों मेगनेटिक वेग यह क्या होता है विद्दु चम की तरंग क्या होता है जो बगेर मादयम की चलती है जिसको बिना मादयम जो तरंग बगेर मादयम की चलती है अर्थात किसमें चलती है निर्वात में निर मतलब नहीं पात मतलब हवा इसका सरवादिक वेग होता तीन इंटू दस की गात आठ मीटर परती सेकिंड किसमें होता है निर्वात में तो प्रकास एक विदुचुमकी तरंगे इसका सरवादिक वेग निर्वात में होता है अब इसी के साथ में आपको बता रहा हूं धमनी धमनी पर्तियास्त या यांत्रिक तरंगे जिसका के बारे में बता रहा हूं और यह चार गटना है कौन कौन सी है पहली गटना है परावर्तन दूसरी अपवर्तन तीसरी पूर्ण आंत्रिक परावर्तन और चोथी गटना है प्रक्रिणन परावर्तन को हम बोलते हैं रिफ्लेक्शन इसको बोलते हैं रिफ्रेक्शन पूर् इंट्रिक्षार भिक्रान अब इन 4 गट्वाइँ की 600 toothps शोट इसको बोलते होँं 100 реально यहां पर यूठी गतना एसकों चमकना और रहीं ग्याखे आपको यह चारह हैं जूठी गतना चमकना या रं इसको आप देखके द्रिक्सर हान कर सकते हैं कैसे द्यान से देखो सची गटा का मतलब मैं आपको दिखाई दे रहा हूं आप मुझे दिखाई दे रहे हूं मेरा प्रतिमिम आपको दिखाई दे रहा है किया संसार में कोई भी वस्तु का प्रतिमिम दिखाई देना किसी भी वस्तु का प्रतिमिम दिखाई देन शचborgन मैं आपको नदर आ रहे हुं सची गटना है तो इक्या ब्रावरतन पेड़की पत्ति वासता में हरी ये दिखाई DRय ये क्या है ंस को नदर सन ड़ा रहा है शची गटना क्या है प्रावरतन खीर क्यूर को है nadlooking तरें की अप posson का मत्रब है वैसे ही प्रकासित हो रहे हैं लेकिन हमें अपोर्टन कार्ण जग बुज जग बुज इसको हम बोलते टिम टिमाना ट्विंकलिंग ऑप स्टार ट्विंकल टिमकल लीटिल स्टार आपने एक पोयम सुनी होगी इसमें यहां मतरब है टिम टिमाना का मतरब है जग बुझ जग बुझ वास्तों में तारे जग बुझ नहीं हो रहे हैं तारे सिर्फ प्रकासित हो रहे हैं तो तिम्ट वाना जूटा है जूटी गड़ना है तो आंसर क्या होगा अपवरतन मैंने गलास ली गलास में सिक्का रखा कैसा नजर आएगा आप सभी कहोगे उपर उठावा नजर आएगा अब भी तर तो मैंने पानी उसमें भरा ही नहीं है जैसी मैं उसमें पानी भरूँगा सिका कैसा नजर आएगा उपर अब मुझे गौर से बताओ सिका उपर है कि नीचे सिका वास्ताओं में नीचे है और हमें कैसे नजर आ रहा है उपर तो यह कैसी गटना है जूटी शिके का उपर उठा दिखाई देना जूटी गटना है जबकि पैंसिल का मुड़ावा दिखाई देना पैंसिल का मुड़ावा दिखाई देना भी जूटी गटना है पानी से आप पैंसिल बाहर निकाल के देखो पैंसिल आपको शीधी नजर आएगी पैंसिल आपको शीधी नजर आएगी बाहर निकाल के देखो शीधी है जूटी नजर आ रहे है आपको मुड़ीवी ये जूटी गड़ना है आग की लोकी दूसरी तरफ बस्तु के इनला मेरे बीच में आझ जल रही है आगे आगे आझ जल रही है उधर एक पेड है अब मुझे इधर से पेड़ हिलतावा नजर आएगा पेड़ डांस करतावा नजर आएगा क्या पेड़ नृत्य कर रहा है क्या पेड नाच रहा है क्या पेड हिल रहा है नहीं पेड इस्तिर है मुझे जूठा हिलता वापरतित हो रहा है आग की लोग की दूसरी तरफ मुझे हिलता वापरतित हो रहा है तो यह कैसी गटना है मित्रों जूठी गटना है तो इसका आंसर क्या होगा अपवर्तन तो यह अगरिम सूर्य दय और विलम भी सूर्यास्त ये भी अपवर्तन का ही उदारने ध्यानकणा, अब बात करें पून आंतरिक परावरतन, जिसकी ट्रिक है चमकना, जहाँ कहीं भी मित्रों आपको चमकने का भाव नजर आए, वहां सवर क्या होगा, पून आंतरिक परावरतन, अ रेत नजर आती है और गर्मी के कारण रेत उसको चमकती नजर आती है चमकने के कारण रेत के चमकने के कारण उसको पानी नजर आता है और दोड़ता हो आता है बेवकू बन जाता है इसी को बोलते है मरग मरिची का उसको पानी का अभास हो रहा है रेत चमकने के कारण रेत च प्रकास्तंतु का काम में लेते हैं प्रकास्तंतु किस पर अधारित है पूर्ण आंत्रिक परावरतन चमकना पूर्ण आंत्रिक परावरतन अब बातारी रंग की एक्जामें रंग पे कोई भी प्रस्णा आए इन तीनों से जम्मदित उपर क्या है आकास नीचे क्या है पाताल पाताल बोले तो समुंद्र समुंद्र रंग कैसा होता है नीला आकास का रंग नीला यह हमें नजर आता है अगर इन तीनों का रंग पूछा जाए तो आंसर क्य परकिनन अखाज का निला रंग परकिनन समोंदर का नीला रंग प्रकिनन अगर मांता निला समुंधतर का नीला इसलिए हम देखा जाए कि 71 पर looked पुर्ति को नीला घ्रह कहते हैं कैसा अगर बोलते हैं नीला समुंद्र नीले रंग का है सेवंटीवन परसंद भाग पानी पानी है और इसलिए पुर्ति को नीला घ्रह कहते हैं इन तीनों का रंग पूचा जाए तो आप क्या लग होगी प्रकीन और मेरे टीशित का रंग प नहीं हो तो कैसा रंग नज़र आएगा वाइमटल नहीं हो तो तो इसका रंग नज़र आएगा काला, कैसा रंग नज़र आएगा काला, तो मुझे उमीद है आपको ये टोपिक भेतरिन तरीके से समझाया होगा अब आपको प्रकास से समधित कोई भी डाउट नहीं होगा और प्रकास से समधिन सबी प्रष्णों को हलकाने के लिए आपको इस ट्रिक का ध्यानकना है शची गतना, जूती गतना, चमकना और रंग तो मुझे उمीद है आपको यह टोपिक बड़ा मज़ेदार लगा होगा समझवाया होगा जदा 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 इसको सब्सक्राइब करें लाइक करें ओके बाई